आपका स्वागत है आज की इस वीडियो में। अगर आपने फेसबुक पे अपना एक अकाउंट बना के रखा हुआ है तो फिर ये जाहिर सी बात है कि फेसबुक पे आपके बहुत सारे फ्रेंड्स होंगे, बहुत सारे मित्र होंगे। और अगर बहुत सारे मित्र हैं, यानी कि बहुत सारे फ्रेंड्स आपके साथ जुड़े हुए हैं फेसबुक पे, तो फिर जब बहुत सारे फ्रेंड्स हैं आपके फेसबुक पे, तो जब भी आप ऑनलाइन आते होंगे फिर धड़ाधड़ वो सब मैसेज करते होंगे और इस कारण से आप काफ़ी चिढ़ जाते होंगे। और इसलिए आप ये चाहते हैं कि फेसबुक पे आपका जो ऑनलाइन स्टेटस है, एक्टिव स्टेटस है, उसे आप हाइड करके रखना चाहते हैं, उसे ऑफ करके रखना चाहते हैं, ताकि किसी को ये पता ना चले कि आप फेसबुक पे ऑनलाइन हैं या नहीं हैं। और आप आराम से फेसबुक को एंजॉय कर सकते हैं, अपने फीड्स को, अपने फेसबुक के फीड्स को एंजॉय कर सकते हैं। अपने फेसबुक के ऑनलाइन स्टेटस को, यानी कि एक्टिव स्टेटस को हाइड करने का, यानी कि छुपाने का और भी बहुत सारे रीजन्स होते हैं, लेकिन चाहे जो भी रीज़न हो, आप ये चाहते हैं कि आप अपने फेसबुक अकाउंट के एक्टिव स्टेटस जो है, ऑनलाइन स्टेटस जो है, उसे आप हाइड करके रखना चाहते हैं ताकि कोई भी आपको परेशान ना करे। तो फिर चलिए आज की इस वीडियो में हम आपको बताते हैं कि कैसे आप अपने फेसबुक अकाउंट के एक्टिव स्टेटस को हाइड कर सकते हैं। सबसे पहले तो आप अपने फेसबुक ऐप को ओपन कर लें। उसके बाद अगर आपने अपना अकाउंट लॉगिन नहीं कर रखा हुआ है तो फिर अपने अकाउंट को लॉगिन कर लें। अपने फेसबुक के ऐप को ऑन करने के बाद और लॉगिन करने के बाद आप अपने फेसबुक के ऐप पर सबसे टॉप में राइट साइड कॉर्नर में एक मैसेज का आइकन होगा, उसके नीचे में देखिए आपको तीन लकीरें दिख रही होंगी। आपको इन तीन लकीरों के ऊपर टैप करना है। इनके ऊपर टैप करने के बाद आपका मेन्यू खुल जाएगा। आपके मेन्यू खुलने के बाद आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको नीचे में एक ऑप्शन दिखेगा सेटिंग्स का। आपको सिंपली उस ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा एक्टिव स्टेटस का। आपको सिंपली एक्टिव स्टेटस वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद एक नया पेज खुलेगा जहाँ पर आपको लिखा हुआ मिलेगा show when you are active, और उसके बगल में आपको इनेबल और डिसेबल का बटन मिलेगा जो कि आपके एक्टिव स्टेटस को इनेबल करता है और डिसेबल करता है। अगर वो बटन ब्लू कलर का होगा यानी कि आपका एक्टिव स्टेटस इनेबल है, यानी कि आपका एक्टिव स्टेटस ऑन है, तो इसको सिंपली डिसेबल कर देना है। डिसेबल करने के लिए आपको इस बटन के ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर टैप करते ही आपके सामने एक पॉपअप मैसेज आएगा जहाँ पर आपको कुछ लिखा हुआ मिलेगा। यहाँ पर लिखा हुआ turn off active status question mark, यानी कि ये आपसे पूछ रहा है कि क्या आप अपने एक्टिव स्टेटस को ऑफ करना चाहते हैं, क्योंकि अगर आप अपने एक्टिव स्टेटस को ऑफ कर देंगे तो फिर आपका एक्टिव स्टेटस कोई नहीं देख पाएगा और ना ही कोई ये जान पाएगा कि आप ऑनलाइन हैं या ऑफलाइन हैं। और इसके साथ ही साथ आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं फेसबुक पे, उनमें से आप किसी के एक्टिव स्टेटस को नहीं देख पाएंगे, यानी कि आप अपना एक्टिव स्टेटस तो बंद कर ही रहे हैं, साथ ही साथ आप अपने फ्रेंड्स के भी एक्टिव स्टेटस को नहीं देख पाएंगे, ना ही उनके लास्ट सीन को देख पाएंगे, यानी कि एक्टिव रिसेंटली का जो ऑप्शन होता है वो भी आप नहीं देख पाएंगे अपने किसी भी फ्रेंड्स का।
और ना ही उनसे चैट करते वक्त, यानी कि जब उनसे आप चैट करते हैं मैसेज में तो मैसेज में भी आपको उनका रिसेंटली एक्टिव का ऑप्शन नहीं दिखेगा, या फिर उनका एक्टिव स्टेटस यानी कि वो ऑनलाइन है या नहीं है, इनके बारे में भी पता नहीं चलेगा। इसलिए फिर भी अगर आप इस ऑप्शन को ऑफ करना चाहते हैं तो फिर यहाँ पे नीचे में आपको दो ऑप्शन दिख रहे होंगे, एक है कैंसिल का, एक है टर्न ऑफ का। अगर कैंसिल के बटन पे क्लिक करते हैं तो फिर ये ऑप्शन वापस से इनेबल हो जाएगा, और टर्न ऑफ के ऊपर क्लिक करते हैं तो फिर आपका ये ऑप्शन ऑफ हो जाएगा, यानी कि आपका एक्टिव स्टेटस ऑफ हो जाएगा। चलिए हम टर्न ऑफ के ऊपर क्लिक कर लेते हैं और अपने स्टेटस को हम हाइड कर लेते हैं। और अगर आपको वापस से अपने एक्टिव स्टेटस को लाना है, यानी कि ऑनलाइन स्टेटस को वापस लाना है, तो फिर सिंपली आपको सो when you are active के बगल में जो बटन दिया हुआ है, जिसके ऊपर क्लिक करके आपने इसे डिसेबल कर दिया, आपको सिंपली उसके ऊपर क्लिक करना है और ये वापस से इनेबल हो जाएगा। तो चलिए आज का वीडियो रखते हैं बस यहीं तक। आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे इस वीडियो को एक लाइक they देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में।